एक चुडिया थी उसके चार बच्चे थे आले बाले चुन्नू और मुन्नू चुडिया अपने बच्चों को बहुत व्यार करती थी जब वो दाना लेने जाती तो अपने बच्चों से कहती बच्चों दर्वाजा अच्छी से बंद कर लेना और जब मैं आऊंगी तो बोलूँगी आले दर्वाजा खोलो बाले दर्वाजा खोलो चुन्नू दर्वाजा खोलो मुन्नू दर्वाजा खोलो तभी दर्वाजा खो वो इस फिरात में रहता था कि कब मौका मिले और वो चुडिया के बच्चो को अपने महल में ले जाए एक दिन जब चुडिया घर से बाहर निकली तो राजा चुडिया के घर पहुच गया उसने दर्वाजे पर दस्तक दी बच्चो ने सुचा मा आ गई वो मा की बताई बात भूलगर और खुशी में जाकर दर्वाजा खोल दिया राजा ने जल्दी से चारो बच्चो को पकड़ा और पिंज्रे में डाल दिया और सीधे अपनी महल की ओर चल पड़ा थोड़ी दिर के बाद चुड़िया आई चुड़िया ने बाहर से आवाज दी आले दर्वाजा खोलो बाले दर्वाजा खोलो चुन्नू दर्वाजा खोलो मगर अंदर से कोई आवाज नहीं आई ना ही दर्वाजा खुला चुड़िया ने फिर से बच्चो को आवाज दी जब दुबारा भी कोई जवाब नहीं आया तो चुडिया घबरा गई उसने जैसे ही दर्वाजे पर धक्का दिया दर्वाजा खुल गया और अंदर गई तो उसको एक भी बच्चा नजर नहीं आया चुडिया बहुत दुखी हुई रोने लगी परिशान होने लगी मेरे बच्चे कहा चले गए कौन ले गया मेरे बच्चो को बाहर आई उसने इधर देखा उधर देखा बच्चे कही नजर नहीं आ रहे थे तूर पेड़ पर एक गिद्ध बैठा हुआ था वो चुडिया को परिशान होते हुए देख रहा था उसने चुडिया से पूचा क्या बात है चुडिया रानी चुडिया ने कहा गिद्ध भईया गिद्ध भईया तुमने मेरे बच्चो को कही देखा है गिद्ध ने कहा हाँ चुडिया बहन मैंने तुम्हारे बच्चों को देखा है अभी अभी राजा आया था और तुम्हारे बच्चों को पकड़ करके ले गया है चुडिया उदास हो गई, बहुत दुखी हुई उसने सोचा, अब बच्चों को तो घर लाना ही है जंगल जाकर उसने पतली-पतली सीकों को इखटा किया और उनको जोड करके एक गाड़ी बना ली उसके बाद वो अपने मित्र चूहों के पास पहुँची उसने चूहों से कहा चूहे भाईया, मुझको तुम्हारी मदद की जरूरत है चूहे बोले, क्या बात है चूढिया रानी, क्या हो गया चूढिया ने उन्हें अपने बच्चों की पूरी कहानी सुनाई और कहा कि अब मुझे राजा से अपने बच्चे वापस चाहिए मैंने गाड़ी तयार कर ली है और तुम्हें उसको खीचना होगा चूहे ब सहर्ष तयार हो गए बोले हाँ चुढिया हम तुम्हारी मदद अवश्य करेंगे चुढिया उस गाड़ी पे सवार हो गई और राजा के महल की तरफ निकल पड़ी थोड़ी दूर ही चली थी कि उसे रास्ते में शेर दिखाई दिया शेर ने कहा चुढिया रानी चुढिया रानी कहा जा रही हो शेर ने कहा सीको की गाड़ी दो गाड़ी में चुहे जुते जाएं राजा मेरा बच्चा चुराया मैं दाव लेने जाऊं शेर ने कहा मैं भी चलू मेरे मदद की भी आवश्यक्ता होगी चुडिया ने कहा, हाँ शेर भया, चलिये, तो अच्छा होगा, शेर भी चुडिया के साथ हो लिया, कुछ और दूर चलने पर, लोमडी मिली, लोमडी ने देखा, कि चुडिया गाड़ी पे सवार हुए चले जा रही है, कुछ घबराई है, उसने पूछा, चुडिया रानी चुडिया रानी, क्या हो गया है, कहा जा रही हो, चुडिया ने कहा, लोमडी बहन, मेरे बच्चों को राजा चुरा ले गया है, लोमडी ने कहा, मैं भी चलूं क्या बहन, उसने कहा, चलो चलो, बड़ी महरवानी होगी, लोमडी भी चुडिया के साथ हो ली, इस तरीके स जंगल में आगे बढ़ते बढ़ते तेन दुआ, भालू, बंदर, सभी जानवर मिले। सभी ने चुडिया से पूचा, चुडिया चुडिया कहा जा रही हो, क्या हो गया है, क्या हम तुम्हारी मदद कर सकते हैं। चुडिया ने सबसे कहा, सीको की गाड़ी, दो गाड़ी में चुहे जुते जाएं, राजा मेरा बच्चा चुराया में दाव लेने जाओं। और सभी जानवर चुडिया की मदद करने के लिए उसके पीछे हो लिए। जब चुडिया राजा के महल के पास आ रही थी, तो रास्ते में नदी पड़ी। चुडिया ने नदी से कहा, नदी नदी, मुझे उस पार जाना है। नदी ने कहा, क्या हो गया चुडिया, क्या बात है, तुम्हारे साथ तो सभी जंगली जानवर है। चुडिया ने कहा, हाँ, ये सभी मेरे मित्र हैं, राजा ने मेरे बच्चा चुराया है, मैं अपने बच्चों को राजा से लेने जा रही हूँ। नदी बोली, मैं भी तुम्हारे साथ चलूं। चिडिया ने कहा, हाँ, क्यों नहीं, आप भी हमारे साथ चलिए, नदी भी उसके साथ हो ली। चिडिया अपने सभी मित्रों के साथ राजा के महल के सामने पहुँच गई। उसने जोर से आवाज लगाई, राजा, राजा, मेरे बच्चे दो। राजा ने चिडिया की बात कोई ध्यान नहीं दिया, बाहर सिपाही खड़े थे, उन्होंने चिडिया से कहा, चलो चलो जाओ यहां से, चिडिया ने फिर से आवाज दी, सैनिको मेरे बच्चे चाहिए मुझे, सैनिक दोड़े दोड़े राजा के पास के, और उन्होंने राजा को खबर दी, चिडिया से कहा, राजा से कह दो, कि मेरे बच्चे वापस कर दे, वरना मुसीबत में आ जाएगा, सिपाही हसने लगे, बोले, यह चोटी सी चुडिया हमें सबक सिखाएगी, चुडिया ने अपने मित्रों से कहा, मित्र हमला करो, सभी जानवर, गरजने लगे, गुराने लगे, चि चैनी को ने राजा को बताया, महराज, चिडिया अपने साथ पूरी फॉज लेकर आई है, उसने हमेरे राज महल में आकरमण कर दिया है, अपने साथ वो बहुत सारे जानवर और नदी को भिलाई है, नदी का पानी हमारे महल में भरता जा रहा है, अब तक राजा के कक्ष में भी नदी का पानी आ चुका था यह सब सुनकर राजा बेहत खबरा गया उसने फौरण अपने सेवक को आग्या दी जाओ चुडिया के बच्चों का पिंज्रा फौरण लेकर के आओ सेवक तोड कर गए और चुडिया के बच्चों का पिंज्रा लेकर आ गए राजा ने सैनिक को पिंज्रा दिया और कहा इसे जाकर फौरण चुडिया को दे आओ सैनिक भागे भागे दोड़े दोड़े चुडिया के पास आए और चुडिया के हाथ में पिंज्रा देते हुए बोले अपनी फॉस बापस बुला लो। चुडिया ने कहा मित्रों बापस आ जाओ हमें हमारे बच्चे मिल गए हैं। चुडिया की बात सुन करके सारे जानवर राजमहल से बाहर निकल आए। नदी भी राजमहल से बाहर आ गई। इसके बाद चुडिया अपने बच्चों को लेकर खुशी-खुशी अपनी गाड़ी में बैठ गई और सभी मित्रों के साथ घर की ओर चल पड़ी। चुडिया ने सभी जानवरों को धन्यवाद दिया कि उनकी मदद से उसके बच्चे अपने घर वापस आ सके। घर आकर चुडिया ने अपने बच्चों को समझाया बड़ों की बात माननी चाहिए। उनकी कही बातों पर अमल करना चाहिए। अच्छा बच्चों बताओ, इस कहानी से हमें क्या शिक्षा मिलती है? हम, संगठन में शक्ती है.